Hello दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि irctc account हम अपने mobile se kaise banaye। दोस्तों ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है क्योंकि दोस्तों बहुत सारे मैंने क्वेश्चंस रीड किए हैं कि मैं जब irctc का अकाउंट बनाने जा रहा हूँ तो उसमें इनवैलिड कैप्चा आ रहा है, कि बहुत सारे एरर आ रहा है, पास मेरा यूज़र नेम नहीं ले रहा है, ठीक है, कैसे यूज़र नेम जनरेट करना है, इनवैलिड कैप्चा आ रहा है, हम अपना अकाउंट नहीं बना पा रहे हैं, कैसे हम अपना अकाउंट बनाएंगे, सब कुछ दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूं। तो फिर चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला तरीका दोस्तों बहुत सिंपल है, जैसे कि आपको प्ले स्टोर से irctc का जो ऐप है इसको क्या करना है, डाउनलोड कर लेना, जैसे कि आप लोग यहाँ पर स्क्रीन में देख रहे हो। डाउनलोड करने के बाद ओपन करना है, कैसे इसमें अकाउंट बनाना है, कौन-कौन सी दिक्कत आ रही है दोस्तों वो मैं आपको दिखाता हूँ। चलिए हम लोग इस ऐप को ओपन करते हैं। जब दोस्तों आप लोग इस ऐप को ओपन कीजिएगा तो आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा लॉगिन का और अकाउंट का। तो हमें क्या करना है, लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जब आप लोग लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, अगर आपने irctc में पहले से अकाउंट बनाया हुआ है तो आप अपना यूज़र नेम पासवर्ड डालो और लॉगिन कर लो। तो जब आप लोग रजिस्टर्ड यूज़र के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा तो सबसे पहले आपके सामने यहाँ पर आएगा mobile नंबर, ईमेल आईडी डालने का ऑप्शन आएगा। उसके बाद यहाँ पर आ रहा है यूज़र नेम, यानी दोस्तों जो आप यूज़र नेम irctc में आप लोग क्रिएट करना चाहते हो वो, देन आप पासवर्ड क्या लगाना चाहते हो, ठीक है। उसके बाद फिर first name, last name, date of birth क्या है, आपका यहाँ पर नेशनैलिटी क्या है, इंडियन हो या फिर दोस्तों कोई अदर कंट्री से हो, वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। मैं यहाँ पर इंडियन सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर सिक्योरिटी क्वेश्चन आप लोग यहाँ पर आपको कुछ डालना होगा, जैसे कि आपका फादर नेम, आपका फेवरेट स्कूल क्या है, एक्स वाई जेड, आपको जो भी आप यहाँ पर, तो जब आप लोग यहाँ पर सिक्योरिटी क्वेश्चन पे क्लिक कीजिएगा, आप लोग यहाँ पर देख लीजिए आपका यहाँ पर पेट नेम क्या है, ठीक है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो मैंने अपना नंबर, ठीक है, email ID, password and date of birth यहाँ पर मैं सेलेक्ट करके नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। और दोस्तों आपको ऐसी आपको भी नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा तो आपसे यहाँ पर पूछ रहा है कि आपका रेसिडेंट, आपका यानी दोस्तों आपका विलेज का नाम वगैरह, ठीक है, उसका एड्रेस आपको यहाँ पर इनपुट करना है। उसका दोस्तों यहाँ पर कंट्री क्या है, पिन कोड, सिटी क्या है, स्टेट एंड पोस्ट ऑफिस और mobile नंबर, ये दोस्तों आपको यहाँ पर इंटर कर देना है। जैसे कि यहाँ पर मैं इंटर कर चुका हूँ। देन आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, आप लोग यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पर पूछ रहा है कि आपका यहाँ पर एड्रेस क्या है, फिर से आपको यहाँ पर सेम टू सेम दोस्तों फिर से वही एड्रेस आपको यहाँ पर इनपुट कर देना है। देन आपको यहाँ पर रजिस्टर्ड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जब दोस्तों आप लोग रजिस्टर्ड के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पर एरर आएगा। आप लोग यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों इनवैलिड कैप्चा का। दोस्तों ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है क्योंकि दोस्तों हमें यहाँ पर irctc में दोस्तों हंड्रेड परसेंट अकाउंट बना करके आपको दिखाना है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है प्लीज वीडियो पे आप लोग बने रहिए, क्योंकि दोस्तों अगर आप लोग irctc का ऐप से अगर बनाओगे हंड्रेड परसेंट है कि दोस्तों आपको ये जो इशू है दोस्तों ये फेस करना ही होगा। ऐप से दोस्तों अकाउंट अभी फिलहाल दोस्तों नहीं बन रहा है, पहले बनता था लेकिन अभी नहीं बन रहा है। एप्लीकेशन से दोस्तों हमें बाहर आ जाना है और आपको आना है क्या आपके अपने क्रोम ब्राउजर पे। क्रोम ब्राउजर पे आने के बाद अब आपको यहाँ पर क्या करना है, जैसे दोस्तों यहाँ पर मैंने सर्च किया था इससे पहले, आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर सर्च कर देना है। जो ही आप लोग irctc यहाँ पर सर्च कीजिएगा, फर्स्ट में आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, फर्स्ट में दोस्तों वेबसाइट आ चुका है। तो हमें यहाँ पर अकाउंट बनाना है। दोस्तों वीडियो को अगर केयरफुली अगर आप वॉच करोगे, एंड तक वॉच करोगे तो आप अपने mobile se irctc में अकाउंट बनाना दोस्तों बड़ी आसानी से सीख जाओगे। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, थ्री डॉट का जो ऑप्शन है, थ्री डॉट के ऑप्शन पे एक बार आपको क्लिक करना है। जब आप लोग यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने आएगा यहाँ पर लॉगिन का, तो आपको यहाँ पर लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जब आप लोग लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, आप लोग यहाँ पर देख लीजिए यूजर नेम आ रहा है, फॉरगेट अकाउंट आ रहा है। हमें यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, जैसे आप लोग नीचे देख रहे हो रजिस्टर का यहाँ पर ऑप्शन है, तो हमें यहाँ पर रजिस्टर्ड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जब आप लोग रजिस्टर्ड के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, अब आपके सामने यहाँ पर कुछ ऐड आएगा। आप लोग यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर पूछ रहा है आपका यूजर नेम क्या है, पासवर्ड क्या है, फिर से वही पासवर्ड लगाना है। फटाफट दोस्तों यहाँ पर मैं अपने डिटेल्स को दोस्तों मैं यहाँ पर फिल कर देता हूँ। जैसे दोस्तों आप लोग ऐप में अकाउंट बनाते वक्त जो आपने डिटेल्स दोस्तों फिल किया था वैसे डिटेल्स आपको यहाँ पर फिल करना है। तो चलिए हम लोग यहाँ पर अपना नाम फटाफट यहाँ पर टाइप कर देते हैं। यहाँ पर पासवर्ड जो लगाना चाहते हो वो पासवर्ड आपको यहाँ पर इंटर कर देना है। फिर से मैं यहाँ पर वो पासवर्ड यहाँ पर मैं इंटर कर देता हूँ। आप लोग यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर पासवर्ड यहाँ पर इंटर कर दिया। अब यहाँ पर देख लीजिए मैंने यहाँ पर अपना MUDASSAR नाम जो यहाँ पर मैंने इंटर किया, यहाँ पे बोला है कि ये जो नाम है अवेलेबल नहीं है। तो अवेलेबल करने के लिए जैसे कि आपका mobile का जो भी लास्ट डिजिट हो या फिर स्टार्टिंग का डिजिट हो वो आप लोग यहाँ पर इंटर कर दीजिएगा। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर वो इंटर कर दिया। अब देखते हैं कि भाई ये मेरा यूज़र नेम अवेलेबल है कि नहीं है। आप जो यहाँ पर अकाउंट बनाओगे, आप दोस्तों किस लैंग्वेज में इसको इस्तेमाल करोगे। इंग्लिश में करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर इंग्लिश को यहाँ पर मैंने सेलेक्ट कर दिया। फिर से दोस्तों यहाँ पर सिक्योरिटी क्वेश्चन पूछ रहा है, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था। सिक्योरिटी क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर मैंने इंटर कर दिया। अब आपको यहाँ पर कंटिन्यू के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जब आप लोग यहाँ पर कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, अब आपसे दोस्तों आपका यहाँ पर डिटेल्स लेगा, यानी पर्सनल डिटेल्स लेगा। तो यहाँ पर क्या करना है, आपको अपना नाम यहाँ पर इंटर करना है। मैंने अपना नाम यहाँ पर इंटर कर दिया, ठीक है। लास्ट नेम आपको इंटर कर देना है। ऑक्यूपेशन क्या है, तो यहाँ पर मैं स्टूडेंट सेलेक्ट कर लेता हूँ। डेट ऑफ बर्थ आप लोग यहाँ पर जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है वो डेट ऑफ बर्थ आप लोग यहाँ पर इंटर कर दीजिएगा। जैसे दोस्तों यहाँ पर मैं डेट ऑफ बर्थ कोई सा भी यहाँ पर रैंडमली, ठीक है, उस डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पर मैं ले लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैंने दोस्तों रैंडमली डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब आप लोग मैरिड हो कि अनमेरिड हो, ठीक है, वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। देन मेल हो कि फीमेल हो वो सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपना नंबर इंटर करना होगा। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों मैंने अपना यहाँ पर डिटेल्स को यहाँ पर फिलअप कर दिया। जैसे कि यहाँ पर जो एड्रेस पूछ रहा था वो एड्रेस मैंने यहाँ पर फिलअप कर दिया और यहाँ पर जो टर्म्स एंड कंडीशन है इस पर दोस्तों मैंने यहाँ पर टिक कर दिया है। अब यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि आप यहाँ पर अपना कैप्चा को इंटर करें। तो चलिए हम लोग यहाँ पर उस कैप्चा को इंटर कर देते हैं। आप लोग यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों मैंने यहाँ पर कैप्चा को इंटर कर दिया, इसका टर्म्स एंड कंडीशन इसको यहाँ पर मैंने क्लिक कर दिया। देन अब आपको यहाँ पर फाइनली क्या करना है, रजिस्टर्ड के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जब दोस्तों आप लोग यहाँ पर रजिस्टर के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, आपने जो ईमेल आईडी और mobile नंबर जो आपने दर्ज किया था उस नंबर पे ओटीपी आएगा, क्योंकि दोस्तों जब आप लोग लॉगिन करोगे वो दोस्तों रिक्वायर्ड होगी। तो यहाँ पर मैं ओके के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ।
ओके के ऑप्शन पे जो ही क्लिक किया, आप लोग यहाँ पर देख लीजिए सक्सेसफुली दोस्तों मैं यहाँ पर irctc पे लॉगिन हो चुका हूँ। और उससे पहले जो मेरे पास यहाँ पर नोटिफिकेशन आया था कि मेरा जो यूज़र नेम है, आप लोग यहाँ पर देख लीजिए MUDASSAR थर्टी सेवन है। जो मैंने पासवर्ड दोस्तों लगाया था वो मेरा पासवर्ड रहेगा। उसके बाद अब आपको यहाँ पर क्या करना है, irctc की ऐप में आना है। आपको सिंपली दोस्तों लॉगिन करना है। लॉगिन करोगे irctc में आपका जो अकाउंट है दोस्तों हंड्रेड परसेंट आपका बन चुका है। अब मैं आपको दिखा दूँ, मैं यहाँ पर आता हूँ, क्या एप्लीकेशन पे आता हूँ। एप्लीकेशन पे यहाँ पर मैंने irctc के एप्लीकेशन पर आया। अब आपको यहाँ पर फाइनली क्या करना है, जैसे आपका जो यूज़र नेम है वो यूज़र नेम और आपने जो पासवर्ड लगाया था वो पासवर्ड आपको सिंपली इंटर कर देना है। आप लोग यहाँ पर सफलतापूर्वक irctc में लॉगिन कर जाओगे। चलिए मैं आपको यहाँ पर लॉगिन करके भी दिखाता हूँ, क्योंकि दोस्तों आपके माइंड में डाउट होगा भाई इतनी लंबी जो वीडियो बनाई है आपने लॉगिन करके नहीं दिखाया। तो यहाँ पर मैं लॉगिन के ऑप्शन पे यहाँ पर मैंने क्लिक करा। लॉगिन के ऑप्शन पे जब आप लोग यहाँ पर क्लिक कीजिएगा, सबसे पहले यहाँ पर पूछ रहा है आप अपना यूज़र नेम डालिए। तो मेरा जो यूज़र नेम है, ठीक है, वो मैं यूज़र नेम को यहाँ पर मैंने एंटर कर दिया। और दोस्तों मैंने जो पासवर्ड लगाया था लॉगिन करते वक्त, वो पासवर्ड मैं यहाँ पर इंटर कर देता हूँ। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो मैंने यहाँ पर अपना यूज़र नेम एंड पासवर्ड यहाँ पर एंटर कर दिया है। सिंपली आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर जो कैप्चा है उस कैप्चा को आपको यहाँ पर फटाफट फिल कर देना है। तो चलिए हम लोग उस कैप्चा को भी फिल कर देते हैं। यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों मैंने यहाँ पर कैप्चा को फिल कर दिया। अब मैं सिंपली यहाँ पर लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। जो ही दोस्तों मैंने यहाँ पर लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक किया, irctc में दोस्तों यहाँ पर सफलतापूर्वक मैं लॉगिन हो चुका हूँ। अब आपको सिंपली यहाँ पर क्या करना है, वेरीफाई करना है। वेरीफाई जब करोगे रजिस्टर नंबर पे ओटीपी आएगा, ओटीपी को दोस्तों इंटर कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप लोग irctc से दोस्तों आप लोग यहाँ पर ट्रेन फ्लाइट का टिकट आप लोग आसानी से बुक कर सकते हो।